बहुत सारे साथियों के प्रशनाते हैं कि गुरुजी हमारी दुकान नहीं चलती, गुरुजी हमने अपना बिजनस किया हुआ है, हमारा बिजनस नहीं चल पा रहा है, गुरुजी हमारी किराने की दुकान है, वो नहीं चल रही, हमारा कोई और बिजनस है, वो नहीं चल पा अलग-अलग तरह के बहुत सारे भक्तों के, अलग-अलग बहुत सारे समस्याएं अपनी दुकान को लेकर, अपनी व्यापार को लेकर हमेशह बनी रहती है। हमारी खोशिश रहती है कि हम आपके प्रशनों के उत्तर जल्द से जल्द आपको दे सकें और आपकी दुकान इतनी अच्छी चले कि आपको कभी भी ग्रहकों की कमी का अनुभब ना करना पड़े हम आपके लिए मेहनत करते हैं आपके लिए अच्छे अच्छे उपाय भूंड कर लाते हैं आपका फर्ज बनता है उन उपायों को बड़े श्रधा भाव से आप करते रहें परपिता प्रबात्मा की कृपा से आपकी दुकार चलेगी नहीं दोडेगी प्यारे मंधु जनों हमारी पूजा पाट में हमारा इतना बीजी शड्यूर रहता है लेकिन फिर भी हमें ये बता है कि आपके लिए हमने एपिसोड बनाना है आपके पूछे वे प्रशनों का उत्तर हमें जल्द से जल्द देना है आप जो कमेंट करते हैं उनका भी उत्तर ह देते हैं, जिनके comment का उप्पर हम नहीं दे पाते, उनसे हम थोड़ा सोरी भी feel करते हैं, क्योंकि सभी लोगों के comments का जो reply करना है, वो possible नहीं हो पाता, हजारों में comment आते हैं, तो प्यारे बंधु जनों, आप अपना comment वर्टसप पर भी छोड़ सकते हैं, हमारे mail पर भी करते हैं आज का हमारा विशे है उन सभी भगतों के लिए जिन्होंने अपनी दुकान से जुड़े हुए प्रशन हमसे किये थे कि बुरुजी हमारी दुकान नहीं चलती है तो आज मैं आपको एक ऐसा तोटका बताने वाला हूं जिसको करने के बाद आपकी दुकान में कभी काम की कमी नहीं होगी ग्रहकों की कमी नहीं होगी और आपकी दुकान की सेल कभी कम नहीं पड़ेगी साथ्यों बहुत ही आसान ये उपाई है और बहुत कम दिनों में इसका जो असर है वो श्टार्ट हो जाएगा एक बार आपने सच्चे मन से अगर इस उपाई को कर लिया तो मैं पंडित नितिन शास्त्री आपका भाई आपका वंधू आपको विश्वास दिलाता हूँ आपकी दुकान में आर ही हर प्रकार की दिक्कत प्रिशानी तुरंत प्रभाव से दूर हो जाएगी एपिसोड बहुत जादा इप्पोर्टेंट होने वाला है और एपिसोड को आपने बिल्कुल कम्प्लीट देखना है ताकि किसी तरह की कोई भी महत्तोपुर्ण जानकारी आपसे मिस ना होसके तो चलिए शंकर भवाव को प्रणाम करते हुए आज किसोड की शुरुआत करते हैं हे नाथ शंकर मेरे प्राण प्यारे नमो नील कंठ जगत से हो न्यारे प्रभू सब्त स्वर में तेरा डम रुबाजे नमो पर्म सुंदर सकल जोती लागे हे नाथ शंकर मेरे प्राण प्यारे नमो नील कंठ जगत से हो न्यारे बोलिये नील कंठ भगवाने की जये नमा पारवती पदे हारे हारे महादे नमिशकार सुस्वातम आभार आप देख रहे हैं जोतिश मिराकल और मैपंडित निती शास्क्रे आप सभी भगतों का आज के एपिसोड प्रहारदिक स्वालत करता आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और महादेव का आशिरवात हमेशा आपके उपर बना रहे तो जैसा कि आपने एपिसोड के टीजर में देखा है कि छुपा कर रख दो यह चीज दुकान चलेगी नहीं दोडेगी आज मैं आपको एक ऐसी चीज बताने वाला हूं जिसे अगर आप अपनी दुकान में छुपा देगे तो आपकी दुकान कभी भी मंदी नहीं पड़ेगी अर्थाथ आपकी दुकान का काम कभी डाउन नहीं होगा आपकी दुकान में कभी कश्टमर्स की कमी नहीं होगी और आपकी दुकान की बल्ले बल्ले यानि की बहुत अच्छी चलेगी तो प्यारे बंजू जरों आपने अपनी दुकान में मंगलवार के दिन एक लाल कपड़े में साथ जाइफल जीहा किराने वाले से या जो पूजा पात का सामान रखते हैं वहां से आपको जाइफल मिल जाएंगे मंगलवार के दिन एक लाल रोमाल या लाल कपड़े में साथ जाइफल आपने उस कपड़े में अच्छी तरह से बांध कर और अपनी दुकान के मंदिर में देवी देवताओं की प्रतिमा से उस कपड़े को सपरश करके आपकी दुकान का जो कैश बोक्स है यानि की दुकान का गुलक दुकान का पैसा जहां पर रखते हैं वहाँ पर मंगलवार के दिन सुबह के ठाइम आपने उस लाल वस्तर को छुपा कर अरख देना है मार कर चलिए चार से पाच दिन के अंदर अंदर आपकी जो दुकान है वो चलनी स्टार्ट हो जाएगी मिलेंगे अगले अपिसोड में किसी नए मिशे के साथ जय माता की